हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आप सबके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है महाडिस्कॉम यानी Mahavitaran Bharti 2019-2020 को लेकर। वो क्या अपडेट आ रही है हम इससे बताएंगे। जैसे कि दोस्तों ये अपडेट निकल कर आ रही है आपकी DOCUMENT VERIFICATION को लेकर और वेटिंग लिस्ट को लेकर एक अपडेट आई हुई है। तो वीडियो को दोस्तों एक मिनट भी स्किप मत करिएगा। अगर आप एक मिनट भी स्किप करते हैं तो आप नहीं जान पाएंगे कि वो क्या इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है DOCUMENT VERIFICATION को लेकर और वेटिंग लिस्ट को लेकर। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। तो चलिए हम आपको बताते हैं वो क्या अपडेट निकल कर आ रही है महाडिस्कॉम भर्ती को लेकर, वो क्या अपडेट है। तो जैसा कि दोस्तों आपके स्क्रीन पर एक इमेज शो हो रहा है, उसमें यह लिखा गया है कि उसमें क्या लिखा हुआ है हम आपको बताते हैं। उसमें आपके लिए जैसा कि लिखा गया है कि even after two month after the result of the sub centre assistant, no one sent that there was a scam, and now when that verification come near there started to be angry. They are saying that there was a scam, so do not let such bull thapa fall peter. And yes, this is a G, G94 edition list of candidate has been published by Mahavitaran on the demand of some organization versus candidate. Due to this, the total post of sub electrician has been become 22294, not 2000. It is the pressure pleasure of our sure and electric assistant. The number of post can be 5000 to 6200 or it will happen be pat, be painted and do not believe in minutes. अब दोस्तों इसे बता दे रहे हैं कि इसके मतलब क्या हुआ कि इसमें कहा जा रहा है कि जो आपकी महाडिस्कॉम भर्ती है जो उसको लेकर ये कहा जा रहा है। जैसा कि दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि उसमें एक एक स्टेप मैं आपको बताता हूं। उसमें यह कहा गया है कि उपकेंद्र सहायकों के परिणाम के दो महीने बाद किसी ने नहीं कहा कि एक घोटाला हुआ था, और जब दस्तावेज संपन्न स्थापन निकट आए तो उनमें गुस्सा आने लगा और वे कह रहे हैं कि घोटाला हुआ था, इसलिए डॉन टी ऐसे भूत। जैसे कि दोस्तों इसमें कहा जा रहा है कि जब आपकी जब DOCUMENT VERIFICATION की दो महीने पहले जब डेट निकाली गई कि आपकी जो पंद्रह सितंबर को आपकी DOCUMENT VERIFICATION स्टार्ट की जाएगी, तब उसको लेकर उनमें कुछ कुछ नहीं कहा गया था। और जैसे ही आपकी जब DOCUMENT VERIFICATION की जब नज़दीकी जब डेट आने लगी तो वो कह रहे कि हाँ भर्ती में घोटाला हुआ था, ये हुआ था, वो हुआ था, ये कहने लगे। तब उसी पे कहा। तो और आगे बताते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है।
जैसा कि दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें यह लिखा हुआ है कि उपकेंद्र सहायक के परिणाम के दो महीने बाद भी किसी ने नहीं कहा कि एक घोटाला हुआ था और जब दस्तावेज स्थापन निकट आए तो उनमें गुस्सा आने लगा। वे कह रहे हैं कि घोटाला हुआ था, इसलिए डॉन टी एस यह जी 294 है। कुछ संगठनों के भी उम्मीदवार की मांग पर महावितरण द्वारा उम्मीदवारों की अतिरिक्त सूची प्रकाशित की गई थी। उसके उसके, इसके कारण उपकेंद्र सहायक का कुल पद 2294 नहीं 2000 होना चाहिए। यह खुशी की बात है और जरूरी जरूरी है और बिजली सहायकों पद के संख्या 5000 से 2000 6200 तक हो सकती है। यह ऐसा होने, यह ऐसा होना इसलिए धैर्य रखें और और दोनों का मान रखें। तो जैसा इसमें दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें जो आपकी दस्तावेज की जो डे, डेट जब निकट आ रही है, जब डेट आ रही है तो उसमें दोस्तों उसमें कहा जा रहा है कि हाँ इस भर्ती को लेकर घोटाला हुआ था। अब जैसे अब इसमें आपको डाउट ये हो गया कि अब आपकी जो 15 अगस्त को, 15 अगस्त को, सॉरी, पन, जो 15 सितंबर को आपकी जो DOCUMENT VERIFICATION की डेट थी, अब उसको लेकर बाधाएं आ सकती हैं कि नहीं आ सकती है पता नहीं चल रहा है इसमें, क्योंकि इसमें अब घोटाला जो पूछा जा रहा है तो दो महीने तक उन लोगों ने कुछ नहीं कहा। अब जो कह रहे हैं कि हाँ इस भर्ती में घोटाला हुआ था, इसको लेकर कहा जा रहा है। और इसमें एक और अपडेट, बड़ी नई अपडेट निकल कर आ रही है कि जो आपकी पाँच हज़ार की जो पोस्ट थी उसे बढ़ाकर छः हज़ार दो सौ हो सकता है, छः हज़ार दो सौ हो सकता है, ये अपडेट निकल कर आ रही थी। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि Mahavitaran Bharti से छोटी या बड़ी अनऑफिशियल ऑफिशियल अपडेट हम लाकर आपको देते रहते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो जैसा कि यही अपडेट निकल कर आ रही थी कि आपकी कुछ बाधाएं लग रही हैं आपकी जो DOCUMENT VERIFICATION को लेकर आ सकती हैं। और दोस्तों इसमें एक अपडेट भी आ रही है कि आपकी जो पद भी वो भी बढ़ सकती हैं। तो जैसा कि ये कहा जा रहा है कि अब क्या है, अब तो पंद्रह तारीख के आने के बाद ही पता चलेगा। तो जैसे हर छोटी से बड़ी अपडेट हम आप तक लाते रहते हैं, जो एक अपडेट लेकर निकल कर आ रही थी उपकेंद्र सहायक की, तो ये मैंने आपको बता दिया। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करेंगे, चैनल पर सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।